नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Political Theory, जो एक नया कंपोनेंट हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। Political science का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो अक्सर students के लिए बोरिंग साबित होता है। स्टूडेंट चाहे वो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या competitive exams की तैयारी करने वाले students हो, इनको बोरिंग लगता है ये टॉपिक। तो हम इस टॉपिक को कैसे इजी वे में जो है डिकोड कर सकते हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से हम जो है Meaning, Nature और Significance of Political Theory को कवर करने जा रहे हैं और इसके साथ जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको इसी तरीके से नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में कवर किया जाएगा। तो आज हम देखने वाले हैं Meaning और Nature को Political Theory. Political Theory का Meaning और Nature क्या है, इसको समझने के से पहले आपको कुछ की टर्म्स को समझना जरूरी है, जैसे Political science क्या होता है, पॉलिटिक्स क्या होता है, Political Philosophy क्या होता है, क्योंकि ये टर्म जो है आपस में इंटरलिंक है। जब आपको इन टर्म्स की अंडरस्टैंडिंग होगी तभी आप जो है Political Theory की जो Meaning और Nature को अच्छे से समझ पाएंगे। तो आपको पता ही है ह्यूमन बीइंग जो है वो society में रहता है, उसकी नेचुरल टेंडेंसी है वो हमेशा जो है society के बिना नहीं रह सकता है। तो आपने देखा society में डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जैसे फैमिली हो गया, स्कूल हो गया, रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस होगी। इसी तरीके से पॉलिटी और स्टेट भी जो है एक इंस्टीट्यूशंस है और हर एक इंस्टीट्यूशन का स्पेसिफिक पर्पस होता है। और जो पॉलिटी जो इंस्टीट्यूशन है उसका क्या पर्पस होता है, टू एंश्योर गुड लाइफ। जो हमारे एंशिएंट ग्रीक सिटी स्टेट थी उनका भी ये मानना था, उनका भी ये पर्पस था कि गुड लाइफ को कैसे अचीव किया जाए। तो गुड लाइफ को अचीव करने के लिए कुछ वैल्यूज, कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ रूल्स की जरूरत होती है। तो जब इनको हम स्टडी करते हैं तो इसी को ही Political science कंसीडर किया जाता है। Political science एक वास्ट सब्जेक्ट है, इसके डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं और Political Theory भी इसी का एक कंपोनेंट है। जैसे इंटरनेशनल रिलेशंस हो गया, Public administration हो गया, पब्लिक पॉलिसी एंड governance हो गया, तो ये सब जो है Political science के कंपोनेंट्स। उसमें से एक महत्वपूर्ण कंपोनेंट है जिसको फाउंडेशन माना जाता है किसकी, Political science की, उसको है, उसका नाम है Political Theory. पॉलिटी किसे कहते हैं, व्हाट इज पॉलिटिकल? पॉलिटिकल क्या है? Political means when an organisation is, जब एक ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जाता है to regulate the whole community. जैसे देखिए, अगर पॉलिटिक्स का सीधा मतलब है रेगुलेशन, किसी को रेगुलेट करना, किसी को नियंत्रित करना, उसको अपने हिसाब से चलाना, तो ये क्या हो गया, पॉलिटिक्स। इसको, इस एक्टिविटी को क्या कहते हैं, पॉलिटिक्स। इसका जो Nature है वो मतलब क्या, पॉलिटिकल है। तो पॉलिटिक्स हमारी फैमिली से ही स्टार्ट होती है। जैसे आपको समझाएं, एक अथॉरिटी होती है, मतलब जो माता या पिता के पास होती है, वो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस फ्रेम करते हैं और उस रूल्स एंड रेगुलेशन को मानने वाले बाकी परिवार के सदस्य उन रूल एंड रेगुलेशंस को मानते हैं। तो वहां पे क्या होता है, कमांड होती है और ओबिडेंस होता है, मतलब कुछ कमांड करने वाले होते हैं और कुछ जो है उस कमांड को ओबे करने वाले होते हैं, उन रूल एंड रेगुलेशंस को मानने वाले होते हैं। तो यही पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स मीन्स किसी को रेगुलेट करना। जब आप किसी को रेगुलेट करोगे या होल कम्युनिटी को आप जब रेगुलेट करोगे तो ये पॉलिटी का करेक्टर ले लेती है, जहां पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन फ्रेम किए जाते हैं और साथ ही साथ डिसीजंस लिए जाते हैं। क्यों डिसीजन लिए जाते हैं, उसका एम क्या है? To achieve a common good और एंश्योर गुड लाइफ, ये उसका मोटिव होता है। जैसे बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं और पॉलिटी एक जो है पॉलिटिकल जो इंस्टीट्यूशन है उसका एक यूनिक जो है स्टेटस होता है स्टेट में। जो ये कॉन्सेप्ट है पॉलिटी का, ये एंशिएंट टाइम से चला आ रहा है। जैसे आपने प्लेटो को पढ़ा होगा, एरिस्टोटल को पढ़ा होगा, ये ग्रीक फिलोसोफर है जो क्या इन्होंने भी क्या डिस्कस किया, एक आइडियल स्टेट कैसी होनी चाहिए। तो ये इनकी जो Political Theory की शुरुआत जो है वो एंशिएंट टाइम से हो जाती है। जैसे हमारे एक महान थिंकर जिन्हें फादर ऑफ Political Science भी कहा जाता है, एरिस्टोटल, उनका कहना था कि मैन जो है वो क्या है, by nature a political animal. इंसान जो है प्राकृतिक रूप से क्या है, एक पॉलिटिकल एनिमल है, मतलब वो society के बिना नहीं रह सकता, वो ग्रुप में ही अपनी जो है डिजायर्स को अगर उसको फुलफिल करना है तो वो कहाँ पे रहेगा, society में ही उसकी डिजायर्स को अचीव किया जा सकता है उसके द्वारा। उनका मानना था कि एक ऐसा इंसान जो स्टेट के आउटसाइड या स्टेट के बिना रह सकता है, जैसे वो उनकी फेमस कोटेशन भी है, he who lived outside the state और who did not need a state was either a beast or a god. जिस किसी को स्टेट की आवश्यकता नहीं है वो या तो बीस्ट हो सकता है या फिर एंजल हो सकता है, मतलब या कोई फरिश्ता हो सकता है या भूत प्रेत हो सकता है, इंसान वो नहीं हो सकता। ऐसा मानना था एरिस्टोटल का, उनकी कोटेशन भी है। जो टर्म जो आप समझते हैं पॉलिटी, पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल जो तीनों टर्म्स है ये ग्रीक वर्ड से जो है ली गई हैं, पॉलिस। इनका मतलब है ग्रीक सिटी स्टेट। तो वहां पे जो ग्रीक एंशिएंट टाइम में जो ग्रीक सिटी स्टेट हुआ करती थी, जो छोटी छोटी कम्युनिटीज हुआ करती थी, जो नेचुरली जो ज्योग्राफिकल एरियाज में जो है बटी होती थी, तो उनका मकसद होता था कि कैसे गुड लाइफ को जो है इंश्योर किया जा सके, कैसे लोगों की लाइफ में सिक्योरिटी को एस्टेब्लिश किया जा सके, लोग अच्छे से जिंदगी जी सके। तो ये मोटिव होता था। इस मोटिव को पूरा करने के लिए पॉलिटी की शुरुआत होती है, मतलब वहां से राजनीति जन्म लेती है, वहां से स्टेट का निर्माण होता है। तो ये तो जब आप हकीकत की बात करोगे तब आप क्या करोगे, Political Science की बात करोगे, और जब आप आइडियल्स की बात करोगे क्या होना चाहिए तो अब तब आप Political Philosophy की बात करोगे। अब हम जो है थोड़ा Political Theory की शुरुआत करते हैं, इंट्रोडक्शन को कवर करने का प्रयास करते हैं कि कैसे आप Political Theory को इंट्रोड्यूस करते हो। Political Theory एक ऐसी ब्रांच है Political Science की जो डील करती है किसके साथ, जो एग्जामिन करती है ideas, principles and values and about politics, governance and society. Society में जितने भी प्रकार के आइडियाज हैं, प्रिंसिपल्स हैं और वैल्यूज पाई जाती हैं, उन सभी को ये स्टडी करने का काम करती है। कौन? Political theory. ये फंडामेंटल जो क्वेश्चन है society के, समाज के, उनको एड्रेस करने का काम करती है। जैसे व्हाट इज justice, justice क्या है, what constitute a good society, क्या मिलकर जो है वो एक अच्छी समाज का निर्माण करता है। जैसे आप, अगर आपको कोई पूछे कि आपके हिसाब से एक अच्छा समाज क्या है, आप बताओगे कि वहाँ पे justice होना चाहिए, वहाँ पे liberty होनी चाहिए, वहाँ पे लोगों को राइट्स होने चाहिए, पावर को जो है वो एक रैशनल वे में यूज किया जाना चाहिए। तो यही क्या है, ये क्या है, ये एक अच्छे समाज की, एक गुड society की नींव है, ये प्रिंसिपल्स है। तो इन्हीं प्रिंसिपल्स को जब हम स्टडी करते हैं तो उसको Political Theory कहा जाता है। Political theory denotes a systematic knowledge of political phenomena. ये जो पॉलिटिकल फिनोमिना है, जहाँ पे रेगुलेशंस हो रही है होल कम्युनिटी की, जहाँ पे डिसीजंस लिए जाते हैं, जहाँ पे रूल्स फ्रेम किए जा रहे हैं, तो इनको स्टडी करना सिस्टमैटिक वे में पॉलिटिकल फिनोमिना को, इसी को ही तो हम Political Theory कहते हैं। आइए नेक्स्ट हम समझते हैं Political Theory जो है वो तीन तरह के मेथड से जो है नॉलेज को गेन करता है। ये तीन तरह की नॉलेज के साथ जो है कंसर्न है इसका। सबसे पहले empirical way of method, empirical method, जहां पे क्या होता है हम जो है नॉलेज को गेन करते हैं थ्रू ऑब्जर्वेशंस, मतलब अपने सेंसेस का यूज करके जो हम नॉलेज गेन करते हैं, जैसे साइट हो गया, साउंड हो गया, स्मेल हो गया, टेस्ट हो गया, टच हो गया, इसके माध्यम से जो हम नॉलेज गेन करते हैं इसको बोलते हैं empirical method to gain knowledge. Logical way क्या हो गया, जहां पे हम रीजनिंग के माध्यम से अपनी जो तर्क करने की शक्ति है, जैसे मान के चलिए टू प्लस टू क्या होता है, तो हम इसको जब सॉल्व करते हैं तो ये हम अपने लॉजिक का इस्तेमाल करते हैं। इवैल्यूएटिव स्टेटमेंट, जहां पे क्या होता है जब हम वैल्यू जजमेंट को के बेस पर जो है नॉलेज को गेन कर से, करते हैं। जैसे हम कहते हैं कि एक, जैसे एक स्टेटमेंट मान के चलिए, जैसे man are born free and equal, जब इंसान पैदा होता है वो क्या, वो क्या होता है, फ्री और इक्वल पैदा होता है। तो ये हर समाज में जो है इक्वली नहीं होगा, ये different different individual to individual vary करेगा। जैसे justice का क्या कंसेप्ट होगा, तो ये हर समाज और हर व्यक्ति के लिए अलग होगा। जैसे हम मान के चलिए हम जब कोई काम करते हैं, जैसे हमारा जो कल्चर है, तो जैसे हम ब्लैक, कोई काम शुभ काम हो तो ब्लैक पहनना अवॉइड करते हैं, क्रिश्चियन जो है उसको पहनते हैं। तो ये क्या हो गया, society टू society जो है वेरी कर रहा है। justice का मतलब भी क्या वेरी करता है। अब हम समझते हैं वो Political Science क्या है और Political Philosophy क्या है। जब हम इन दोनों को अच्छे से समझ लेंगे तो फिर हम जो है Political Theory को एक ही गो में जो है आराम से उसको इजीली जो है अंडरस्टैंड कर सकते हैं। Political science जो है वो रिलाई करता है किसके ऊपर, इंपेरिकल और लॉजिकल स्टेटमेंट के ऊपर।
जबकि जो इवेल्युएटिव स्टेटमेंट है वो क्या होती है, सब्जेक्टिव इन नेचर होती हैं, जहां पे Political Philosophy जो है उनके ऊपर रिलाई करता है। जैसे क्या होना चाहिए, तो ये किसका क्वेश्चन है, Political Philosophy का। क्या है ये Political Science, जो रियलिटीज है उनको स्टडी करना, पॉलिटिकल रियलिटीज को स्टडी करना, ये Political Science का काम है। जबकि जो आइडियल्स हैं उनको स्टडी करना ये Political Philosophy का काम है। What is right और wrong, what is good और bad differ from individual to individual और society to society. तो ये इंडिविजुअल्स के इंडिविजुअल वेरी करता है और society टू society जो है वेरी करता है। The theory of politics is itself divided into political science and political philosophy. जो पॉलिटिक्स है वो खुद जो है अपने आप को डिवाइड करती है। पॉलिटिक्स दो चीजों से मिलकर बनती है, Political Science से और Political Philosophy से। इस पर हैकर्स लिखते हैं, every political scientist play a double role. हर एक जो साइंटिस्ट है, जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट है, वो डबल रोल प्ले करता है। वो साइंटिस्ट का रोल भी प्ले करता है और फिलोसोफर का रोल भी प्ले करता है। ऐसा क्यों? उनका मानना था कि जब हम कोई भी थ्योरी, किसी भी थ्योरी की बात करेंगे तो उसमें दो एंगल जुड़े होते हैं। सबसे पहले हम उसकी, उसको जो रियलिटी में है उसको स्टडी करते हैं। जैसे मान के चलिए पॉलिटिक्स को हम स्टडी कर रहे हैं, तो जो भी हमारे सामने पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे इलेक्शन कमीशन हो गया, जैसे फेडरल स्ट्रक्चर हो गया, जैसे पार्लियामेंट हो गया, ये सभी इंस्टीट्यूशंस को जब हम स्टडी करने का काम करते हैं, लेजिस्लेचर हो गया, एग्जीक्यूटिव हो गया, जुडिशरी हो गया, जब इनको हम जो है स्टडी करने का काम करते हैं तो ये क्या हो गया, ये पॉलिटिकल रियलिटीज जो रियल रियलिटी में पाया जा रहा है, जब उसको स्टडी करते हैं, ये क्या है, Political Science. और जब हम इन इंस्टीट्यूशंस में इसका क्या पर्पस है और इसको स्टडी करने का काम करते हैं और क्या होना चाहिए, जैसे मान के चलिए हम समाज होना चाहिए जहां पे justice होना चाहिए, जब हम इन चीजों की बात करते हैं, जब क्या होना चाहिए, जब इसकी बात करेंगे तो ये क्या हो गया, ये हम आइडियल्स की बात करते हैं। जब आइडियल्स की बात करेंगे तो ये क्या आएगा, Political Philosophy. आइए हम समझते हैं Political Science और Political Philosophy के बीच में जो डिफरेंस है उनको एक स्लाइड में कवर कर लेते हैं। Political Science क्या करती है, describing and explaining the realities of political behaviour and institutions. जितने भी हमारे पॉलिटिकल बिहेवियर्स हैं और इंस्टीट्यूशंस हैं, उनकी जो, जो रियलिटी में पाए जाते हैं उनको स्टडी करने का और डिस्क्राइब करने का जो काम है वो Political Science का है। और Political Philosophy कंसर्न करती है किसके साथ, विद प्रिस्क्राइबिंग द गोल। वो गोल्स को प्रिस्क्राइब करती है, सजेस्ट करती है to the citizen, state and societies how to pursue. वो society, स्टेट, सिटीजन्स को बताने का काम करती है Political Philosophy कि क्या उसको परस्यू करना, क्या उसके गोल्स हैं। तो उसके गोल्स क्या है, गुड लाइफ जो अल्टीमेटली गोल है, जस्ट society, तो ये गोल्स है। Political Science डील करता है, डील विद व्हाट इज, जो रियल में, जो रियलिटी में है उसके साथ जो डील करेगा Political Science. और जो Political Philosophy है deal with what ought to be or real और आइडियल और अल्टीमेट पर्पस जो है उसको डील। Political science जो है एक्सप्लेनेशन का काम करती है रियलिटीज को, जबकि Political Philosophy उसके लिए जस्टिफिकेशन देती है। Political science जो है empirical एंड लॉजिकल मेथड का इस्तेमाल करती है, जबकि Political Philosophy जो है एवोल्यूशन, इवोल्यूशन मेथड का यूज करती है जो सब्जेक्टिव इन Nature है। Political science जो ऑब्जेक्टिव इन Nature है, जबकि Political Philosophy जो है वो सब्जेक्टिव इन Nature है। अब हम समझते हैं व्हाट इज Political Theory, जहां से आप, आपको क्वेश्चन लिखना है एग्जाम में, या तो Political Theory क्या है। Political theory is the analytical study of political ideas, principles and institutions. तो Political Theory में क्या आता है? पॉलिटिकल आइडियाज, प्रिंसिपल और इंस्टीट्यूशंस को जब हम, अ, पार्ट्स में जो है स्टडी करने का काम करते हैं तो इनको क्या कहते हैं? Political theory. तो कहने का मतलब है यहाँ पे हम आइडियाज को भी पढ़ते हैं और जो इंस्टीट्यूशन जो रियलिटी में एग्जिस्ट करते हैं, चाहे वो रियलिटी में एग्जिस्ट कर रहे हैं या फिर आइडियल्स में है, उन सभी को स्टडी करने का काम किसका? Political theory. मतलब Political Theory के हर एक थ्योरी के जो है वो क्या दो पार्ट्स हो गए, Political science भी उस थ्योरी में होगी, साथ ही साथ उस थ्योरी में Political Philosophy भी जुड़ी होगी। जब हम किसी प्रिंसिपल्स, किसी आइडिया, किसी इंस्टीट्यूशंस के जो रियलिटी को समझेंगे तब हम Political science को मानते हैं। जब हम उसी आइडियाज या उसी प्रिंसिपल्स के क्या होना चाहिए, तो जब इस चीज को स्टडी करते हैं तो क्या होना, क्या होगा? Political Philosophy कहेंगे उसको। मान के चलिए justice, जैसे हम अभी हम अपनी जुडिशियल जो न्यायपालिका उसके जो स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करते हैं उसको समझने का प्रयास करते हैं, जजेस कैसे डिसीजंस लेते हैं, तो ये सारा अगर हम स्टडी करने बैठेंगे तो इसको कहेंगे Political science. जब हम जैसे प्लेटो के एग्जांपल ले लेते हैं, प्लेटो बोलते हैं कि एक ऐसा समाज होना चाहिए जहां पे justice बेस होगा कि इंडिविजुअल्स की सोल की क्वालिटी के अकॉर्डिंग उसको जो है, अ, रोल को डिस्ट्रीब्यूट करना। जैसे वो प्रोड्यूसर और, अ, जो अदर क्लास को, अ, जो है society को डिवाइड करते हैं और कहते हैं कि जो इंडिविजुअल्स की सोल की क्वालिटी है उसी के अकॉर्डिंग उसको काम रोल दिया जाना चाहिए, तो तब जो है समाज में justice होगा, न्याय आएगा, हारमोनी आएगी। तो वो उनके विचारों में ही सीमित था, हकीकत में नहीं था, तो उसको कहते हैं Political Philosophy. आपको समझ आ चुका होगा कि Political Philosophy क्या है और Political science क्या है। और जो Political Theory है ये गैप को फिल करने का काम करता है between political science and political philosophy. Political science realities की बात करती है, Political Philosophy आइडियल्स की बात करती है। तो Political Theory जो है दोनों को इंक्लूड करती है, तो इसलिए जो एक ब्रिजिंग का काम करती है Political Theory, जहां पे both empirical and normative approach का यूज किया जाता है। Political Theory के क्या स्कोप है, आइए हम स्टडी करते हैं। Political Theory जो है वो दो चीजों पे फोकस करती है, उसका फोकस ऑफ स्टडी दो चीजों पे है और उन फोकस ऑफ स्टडी जो, अ, स्टडी है उनको कुछ मेथड्स के जरिए जो स्टडी किया जाता है वो हम समझते हैं। तो फोकस कहाँ कहाँ है Political Theory का? पहले तो पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स और आइडियाज को समझना, जैसे justice हो गया, liberty हो गया, equality हो गया, फ्रेटर्निटी हो गया, इन जो पॉलिटिकल आइडियाज या कॉन्सेप्ट्स है, पावर को समझना, अथॉरिटी को समझना, सॉवरेनिटी को समझना, ये सारे कंसेप्ट जो हैं ये क्या है, पॉलिटिकल कंसेप्ट के अंदर आते हैं, आइडियाज के अंदर आते हैं। तो इनको स्टडी करने के लिए जो मेथड यूज किया जाएगा वो कौन सा होगा? normative और फिलोसॉफिकल मेथड। मतलब normative means what are to be, क्या होना चाहिए। अगर justice की बात कर रहे हैं तो justice किस तरीके का होना चाहिए, राइट्स की बात कर रहे हैं तो कौन-कौन से राइट्स होने चाहिए। जब इस चीज की बात करेंगे तो वो क्या कहलाएगा, वो normative मेथड, फिलोसॉफिकल मेथड जो मतलब जो आइडियल्स में है, ठीक। और जहां पे कोई क्या नो फाइनल वर्ड नहीं है, यहाँ पे हम किसी चीज को, जैसे हम justice को कोई डेफिनेशन दे रहे हैं तो ये संपूर्ण कभी भी नहीं हो सकती, ये चेंज होती रहती है और इसके लिए साउंड आर्गुमेंट दिए जाते हैं, ना कि कोई रिलायबल नॉलेज दी होती है। जहां पे हम रिफ्लेक्ट करते हैं वैल्यूज और बिलीफ्स। जब हम पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस और बिहेवियर को स्टडी करने का काम करते हैं जो रियलिटी में एग्जिस्ट करते हैं, तब हम डिस्क्रिप्टिव और साइंटिफिक मेथड का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे हम व्हाट इज को स्टडी करते हैं। I hope scope of Political Theory आपको समझ आ चुका होगा। क्या का स्कोप है? Scope to study political concepts and ideas as well as political institutions and behaviours. तो ये क्या हो गया, स्कोप ऑफ Political Theory. चलिए हम नेक्स्ट समझते हैं nature of Political Theory. Political Theory का Nature किस तरह का है? इंटरडिसिप्लिनरी, मतलब ये दूसरे जो सब्जेक्ट्स हैं जैसे हिस्ट्री हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, लॉ हो गया, साइकोलॉजी, क्योंकि हम समाज, समाज में रहते हैं और पॉलिटिक्स क्या है, पॉलिटिक्स क्या है, जब हम इन society को, इस कम्युनिटी को रेगुलेट करने का काम करते हैं तो क्या है, ये क्या है, politics through rules and regulation by taking decisions. जब हम डिसीजंस लेकर रूल रेगुलेशंस को फ्रेम करके जब society को कंट्रोल करने का काम करते हैं तो ये इसको क्या बोलते हैं, पॉलिटिक्स। तो पॉलिटिक्स society का ही हिस्सा है, society के साथ जुड़ा हुआ है। तो जब society के साथ जुड़ा हुआ है तो उसमें हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और सोशियोलॉजी, लॉ एंड साइकोलॉजी, इन सभी सब्जेक्ट्स का रोल होता है। तो हम जो है Political Theory जो है वो एक इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच है, मतलब ये इन सभी इस जो, जो सब्जेक्ट्स है इनकी नॉलेज को यूज करता है। डायनेमिक Political Theory क्या है, डायनेमिक सब्जेक्ट है। क्यों? क्योंकि ये जो पॉलिटिकल रियलिटीज जैसे जैसे चेंज होती हैं और जैसे जैसे समाज चेंज होता है वैसे वैसे क्या होता है, इनके जो आइडियल्स हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, ये भी चेंज होते रहते हैं। जैसे justice की क्या डेफिनेशंस होगी, फ्यूडल society थी, उसके बाद कैपिटलिस्ट society आती है, तो वहां पे जो है justice का Meaning चेंज हो जाता है, justice की डिमांड अलग अलग हो जाती है, राइट्स जो है अलग अलग हो जाते हैं। जैसे फ्यूडल society में यहाँ पे फार्मर्स अपने राइट्स की बात करते हैं कि वो चाहते हैं कि उनके प्रति जो है डिसीजंस लिए जाएं, जो उनकी फसल है उन, उसको उसका अच्छी कीमत मिले, उनसे जो टैक्सेस कम लिए जाएं। तो ये सारे डिमांड्स होती हैं। जब हम कैपिटलिस्ट society की बात करेंगे तो वहां पे आ, क्या होगा, वर्कर्स की डिमांड्स हो जाएंगी, वो राइट्स डिमांड करेंगे कि हमें जो है टाइम लिमिट होना चाहिए काम का, मतलब आठ घंटे काम होना चाहिए, उसके बाद रेस्ट होनी चाहिए, तो ये उनका राइट्स की डिमांड है। वहां पे इक्वल वेजेस होनी चाहिए, ये सारी डिमांड राइट्स जो है वो या डिमांड जो है वो चेंज होती रहती है। तो ये क्या होता है कि Political Theory कहने का मतलब एक डायनेमिक सब्जेक्ट है। तो ये पॉलिटिकल रियलिटी और सोसाइटल वैल्यूज के साथ साथ जो है अपने आप को अडॉप्ट करता है। Evaluative and explanatory, political theory जो है इवेल्युएशन का काम और साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन का काम करता है। जब हम Political Philosophy को स्टडी करते हैं, मतलब जो फिलोसफिकल पार्ट है Political Theory में, उसको जब हम स्टडी करने का काम करते हैं तो वहां पे हम इवेल्युएशन मेथड का इस्तेमाल करते हैं। और जहां पे हम पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस बिहेवियर जो रियलिटी में एग्जिस्ट करते हैं, जब उनको समझने का प्रयास करते हैं तो वहां पे हम एक्सप्लेनेटरी मेथड का इस्तेमाल करते हैं टू एक्सप्लोर नॉलेज। और Political Theory एक पर्सपेक्टिव Nature है, मतलब ये सुजेस्ट करता है principle for ideal political order, एक आइडियल आदर्श राजनीतिक व्यवस्था किस तरह की होनी चाहिए उसके लिए कुछ प्रिंसिपल सुजेस्ट करता है। तो ये प्रिस्क्रिप्टिव इन Nature होता है। जैसे हमारे मैकियावेली हो गए, वो किंग को सुजेशन देते हैं, तो वो प्रिस्क्राइब करते हैं कुछ आइडियल, कुछ प्रिंसिपल्स एक किंग के लिए। इसी तरीके से प्लेटो करते हैं, एरिस्टोटल करते हैं, हॉब्स भी कहते हैं, लॉक कहते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को देते हैं। तो ये सभी जो थिंकर है कुछ कुछ सजेस्ट करते हैं पॉलिटिकल थ्योरिस्ट जो है। तो यहाँ के कहने का मतलब है कि Political Theory जो है एक प्रिस्क्रिप्टिव इन Nature है। हमने Nature of Political Theory को अच्छे से समझ लिया। अब हम जो है Significance of Political Theory को समझने का प्रयास करते हैं। Political Theory के Significance क्या हो सकते हैं? सबसे पहले अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स। सबसे पहला इसका Significance है कि ये पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड, समझने में मदद करती है Political Theory, जहां पे हमें क्लैरिटी प्रोवाइड करती है। फाउंडेशनल आइडिया जैसे justice हो गया, राइट्स हो गया, liberty, power, authority, equality, sovereignty, ये सभी कॉन्सेप्ट्स के क्लैरिटी प्रोवाइड करती है कौन? Political Theory. यहाँ पे क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करने का काम करती है, इनका critical evaluation of political system. जो भी हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है, जैसे democracy है, यहाँ कहीं पे टोटलिटेरियन रिजीम है, कहीं पे कम्युनिज्म है, कहीं पे सोशलिज्म है, तो इन सभी को क्रिटिकली कैसे इवेल्युएशन करनी है, इसको समझना है, इसके क्या नेगेटिव है, क्या प्रोज है, क्या कॉन्स है, तो इन सभी को समझना, पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज को समझना, उनके प्रति क्रिटिकल थिंकिंग्स को डेवलप करना, तो एक बैलेंस बनाना, तो ये हम किससे सीखते हैं? ये अब हम Political Theory को स्टडी करने का काम करते हैं। Policy मेकिंग, जब हम Political Theory को पढ़ते हैं तो ये हमें एक नॉलेज देती है, एक गाइडलाइन प्रोवाइड करती है कि कैसे हमें एक इक्विटेबल और इफेक्टिव पब्लिक पॉलिसीज को फ्रेम करना है जो लॉन्ग टर्म तक जो है इफेक्टिव रह सके और जो है इंडिविजुअल्स के जो गोल्स है, जो कम्युनिटी के गोल्स है, उनको फुलफिल कर सके। Next, understand and control social life.
Scientific analysis of political life enables us to understand and solve the problems of social life. जब हम पॉलिटिकल लाइफ को समझ, जब हम पॉलिटिकल लाइफ को समझने का प्रयास करते हैं तो उस, उससे क्या होता है, हमें जो समाज में जो प्रॉब्लम्स है, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, उसको समझने के लिए जो Political Theory है ये हमारी हेल्प करती है। जब हम समाज में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, जो पॉलिटिकल क्राइसिस को जब हम समझ लेते हैं, उसके बाद जो है Political Theory जो है, जो इनके जो thinkers या थ्योरिस्ट जो फिलोसोफर होते हैं के रिलेटेड जितने भी हैं, वो हमें क्या करते हैं, एक आइडियल्स देते हैं कि हमें किस तरीके से समाज में जो है justice को एस्टेब्लिश करना है, हार्मोनी को एस्टेब्लिश करना है, स्टेबिलिटी को लाना है। तो ये Political Theory जो है इसके लिए इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। ब्रिजिंग थ्योरी एंड प्रैक्टिस, देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि जो Political Theory है इसके दो एस्पेक्ट्स हैं, political science as well as जब हम रियलिटीज को स्टडी करते हैं मतलब Political Science, जब हम आइडियल्स को स्टडी करते हैं Political Philosophy. तो ये गैप को फिल करने का काम करता है between philosophical ideas with real world political practice. तो ये था Significance of Political Theory. अब हम कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। तो कंक्लूजन कहने का मतलब है कि Political Theory जो है ये किसको गैप को फिल करता है बिटवीन आइडियल्स एंड रियलिटीज, ये दोनों के साथ डील करता है और दोनों के बीच में जो गैप है उसको फिल करने का काम करता है कि हमें कैसे अपने रियलिटीज को समझना है उसके लिए, और रियलिटीज को कैसे जो भी उसमें जो लूप होल है, जो भी क्राइसिस है, उनको कैसे आइडियल्स को समझते हुए उनको जो है इम्प्लीमेंट करना है। तो ये हम Political Theory से सीखते हैं। Offering insight into governance and societal values, हमें जो ये इनसाइट, ये नॉलेज प्रदान करता है कौन, Political Theory, किसके बारे में, governance, गुड governance क्या है, सोसाइटल वैल्यूज क्या है, जैसे justice, liberty, equality, इन सब के बारे में बताता है। इंस्पायर क्रिटिकल थिंकिंग, ये हमारी क्रिटिकल जो सोच है उसको डेवलप करता है ताकि इंडिविजुअल्स को एक रास्ता मिल सके और वो क्या कर सके, अपने पॉलिटिकल सिस्टम्स को इंप्रूव कर सके, ताकि जस्ट और इक्विटेबल समाज का निर्माण किया जा सके। तो आई होप आपको जो Political Theory का जो Meaning, Nature और जो Significance है वो अच्छे से समझ आ चुका होगा। तो यहाँ तक ही रखते हैं आज की वीडियो। इसके बाद हम जो है एक और वीडियो है जहाँ पे हम समझने का प्रयास करेंगे revival as well as decline of political theory, मतलब जो कैसे डिक्लाइन हुआ Political Theory का, उसके ऊपर thinkers के क्या विचार है, और साथ ही साथ रिवाइवल ऑफ Political Theory वो एक कॉन्सेप्ट है उसको भी हम स्टडी करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आई होप आपको जो है इजी वे में जो है अंडरस्टैंड कर पाए होंगे Political Theory कॉन्सेप्ट्स को। तो अगर आपको नोट्स चाहिए इसके, मेरे हैंड रिटन नोट्स, तो मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे जो है शेयर कर दूंगा इसको, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिए। Thanks for watching.